हाई एवरीवन माई नोई इस भास्क यू वाचिंव फॉर्ट्र एड्युकेशन गाई जैसके आपको इस्कीन पर देख रहा है आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं आपका रिस्पॉंसिव वर्टिकल टाइम लाइन डिजाइन उजिंग चैसे पर लाइड तो सबसे बाएगा और दिख यहाप से पहले हैं अने इसके पहले अ इसके लोगा सेक पहले dir जेन एक हैसे पहले ऑटर कि हैं व्यांटिट के लोगा नहींटिबर इंडिकल अन्दर क्लिया और सबसे पहले हरो एंधन यहापे फंड पर आईकन and होगा उसका title and उसके बाद उसका paragraph तो ये part खतम होने के बाद आप देखेंगे तो आपका यहाँ पर दिखेंगे ये box हमने left hand side में कर दिया and date यहाँ पर आपका right hand side में हो गई and उसके बाद यहाँ पर आपको देख रहा होगा कि year का हमने circle बना रखा है and same design जो आपको उपर समझा है वो ही यहाँ पर हम कर रहे हैं कि timeline effect दे रहा हमें and यह bottom पर आने के बाद आप देखेंगे launch and launch का भी हमने यहाँ पर timeline effect दे रखा है and इसके बाद यह phone पर कैसा दिखेंगा वो मैं सबसे बहुत आपको दिखाता हूँ तो करेंगे inspect and inspect करने के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर आपका यह tab design है okay tap पर कुछ इस तरीके को जो आपका desktop पर वही same and mobile पर कैसे देखेंगा तो देखेंगे आप mobile पर आने के बाद तो आप देखेंगे यहाँ पर mobile पर आने के बाद सब कुछ आपको left hand side से right hand side में आ रखा है okay and यहाँ पर आप देखेंगे पूरा का पूरा तो आपको यहाँ पर design दिख रहा होगा okay तो यही design हम बनाने वाले हैं guys तो यह properly responsive है okay जो कि मैंने अभी आपको दिखाया and बताया तो video start करने सपहले बस में एक चोटी से request है guys अगर आप में चैनल पर new है ना तो प्लीज चैनल को सब्क्राइब करें बैल एकन को हिट करें जिससे की वीडियो की latest notification आपको सबसे पहले मिल सके and code for education को Instagram, Facebook and Twitter पर follow करें जिससे कहा होगा guys daily basis पर मैं fundamentals की post डालता हूं Instagram, Facebook and Twitter पर जिससे कि आपकी knowledge increase हो सके and अगर आपको मेरी video related and project related कोई भी problem आती है न तो आप मेरे से बात कर सकते हैं तो चलिए अब नेक्स दिर की video को start करते हैं सबसे पहले अपने browser को set करते हैं and अपने editor पर आते हैं editor पर आने के बाद सबसे पहले आपको दिख रहा होगा यहां पर कुछ चीजे मैंने already call करा रहे हैं तो वो क्या-क्या है सबसे पहले हमने bootstrap 4 का CDN link यूज़ कर रहे हैं and हम यहां पर font awesome यूज़ कर रहे हैं 5 के लिए जो icons हम यूज़ करेंगे यहां पर क्या करेंगे यहां लेंगे हम आपका div लेने के बाद सबसे पहले होगा आपका title तो title का div ले लिया हमने यह timeline लेंगे एक class ठीक है यह सारे classes हम CSS के through ही modification करेंगे guys ओके and इसमें bootstrap की classes आएंगे वो मैं आपको बताता रहूंगा यह container आपकी bootstrap की class है ठीक है इसके बाद क्या करना है इसके बाद container ले लिया हमने ठीक है रो ले लेंगे अब ठीक है रो ले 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 हमने and इसके बाद क्या करना है इसके बाद होगा आपका यहां पर call lg 12 ट्वैल, ओके, कि बड़ी स्क्रीन पे आपका 12 दिखेगा, ठीक है, एंड इसमाल तो हम डिफाइन करी नहीं रहें, ठीक है, तो यहां पे आपका क्या होगा, अब यहां से हम क्या करेंगे, अब एक और डिव लेंगे, ख्लास लेंगे, एंड ख्लास में क्या होगा, आपका ट होगा, आपका नाओ, ठीक है, जो मैंने सबसे बहुत दिखाया था आपको, वो गोल सरकल, वो नाओ का ही था, ठीक है, इसके बाद क्या करना है, इसके बाद इसी में, यह डिव हो गया, एंड इस डिव के बाद क्या करना है, इसमें, हम करेंगे, डिव, क्लास, ओके, टाइ timeline right ठीक है यह हमारी अपनी class है ओके इसके बाद क्या होगा class लिगे है आप एंगे ठीक है call md 6 ठीक है यह हमने ले लिया यहां पर एण्ट इसके बात क्या करेंगे अब इसमें इसमें पी लिंगे and P पे क्या करेंगे सबसे पहले तो class लेंगे जिससे कि हम modification कर सकें इसको यहाँ पर आएगा timeline timeline date यह हमने ले लिया and इसके बाद क्या इसके बाद सबसे पहले तो यहाँ पर हम लिख देंगे dummy जो dummy date होगी कोई सी भी वो हमने यहाँ पर लिख दी यह हमने ले लिए and इसके बाद क्या इसके बाद हाँ पर हमारे class ठीक है class में क्या होगा आपका timeline box ठीक है यह दे दिया हमने and इसके बाद होगा आपका again इसके अंदर class आपका timeline ठीक है icon ओगे यह हमने दे दिया and इसके बाद जो होगा के अंदर font awesome का icon use करेंगे तो सबसे पहला icon जो होगा far and gift होगा ठीक है जो आपको दिख रहा था वहाँ पर ठीक है and इसके बाद क्या इसके बाद एक और डिफ होगा यहां पर class ठीक है class ले लिए हमने timeline ठीक है text यह text होगा हमारा जो की उस box में दिख रहा था तो उस पर क्या होगा h3 होगा सबसे पहले जो हमारा title का काम करेगा उसके लिए हमारा पर dummy text है यहां पर हम copy करेंगे इसे यहां करेंगे paste ठीक है और पी पी के लिए हमारे पास already है तो हम करेंगेじゃあ copy करेंगे इसको पेस्ट फिक है तो यहरा छीज हमने paste कर दी एक हमारे इक होगा हमारा थे इसके बाद हम क्या करेंगे अब हम करेंगे इसको copy यह हम करेंगे सबसे बदम होगी यहां पर कुछ error체 होगी इहां है आपका md पर हमें नन करना है and by default आपका डिस्प्ले ब्लॉक रखना है okay and इसके बाद क्या होगा इसके बाद होगा आपका d md none and d आपका ब्लॉक यह आपकी boot shape की class है जो display block का shortcut है जो की boot shape हमें provide करार के देता है ठीक है and इसके बाद क्या करना है इसके बाद सबसे बहल तो हमें क्या करना है इस div के बाद इसी div के बाद आपको अब यहां पर क्या करना होगा एक और div लेंगे ठीक है यह div ले लिए हमने इसमें क्या होगा आपका timeline icon okay icon d md block okay and वैसे होगा आपका none यह ठीक है switch कर दी चीजे and यहां पर font awesome का icon आ गया and इसके बाद आप देखेंगे far far business time and इसके बाद क्या करेंगे इसके बाद हम करेंगे आप एक और class add-on यह सारा mobile version के लिए भी हो रहा है guys okay की mobile पर कैसा दिखेगा और कौन सा div दिखेगा यह six ठीक है bmd block okay and वैसे यह रहेगा आपका none ठीक है यह चीज़ होगी इसके अंदर p लेंगे हम ठीक है p पर होगी आपकी class जिसे हम करेंगे modification तो class का नाम होगा आपका timeline date ठीक है common ही class होने वाली है जो कि सब पर काम करेगी 01 jan 2020 ठीक है यह चीज़ हमने कर ली ओके तो यह दो div बन गए अभी मैं आभी आपको दो div ही save करके दिखाता हूँ सबसे पहले एक है आपका right एक है left एंड उसके बाद आएंगे यहाँ पर अपनी browser पर एंड ब्रॉजर पर आने के बाद आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा है ओके बट अभी तो हमारा पास बहुत ज़ादा है क्योंकि timeline मनाना है हमें properly तो उसके लिए क्या करना होगा इसके बाद करेंगे हम यहाँ पर अब यह तो होगे हमारा पहले right left and then अब यहाँ पर होगा आपका class ठीक है and class में होगा सबसे पहले तो आपके boot shop की class row ईसके बाद में चो डिवोगा ना क्लास लेंगे यहाँ पर ठीक है and call 12 ठीक है इसके बाद में div class ठीक है and इसके बाद में timeline year ठीक है and यहाँ पर P हो जाएगा आपका 2020 ठीक है यह वालवा डिवोगा आपका and इसके बाद में क्या इसके बाद में जो आप बनाएंगे हम वो बनाएंगे right के लिए तो हम क्या करेंगे, यहाँ से कर लिए इसको copy ठीक है एंड यहाँ paste करके changes कर लेंगे जो हमें changes करने हैं यहाँ पर सबसे पहले तो हम यहाँ पर जो आपका change करेंगे वो बस जश्ट आपका one change कर देते हैं, that's it and इसके साथ में कुछ चीज़े और change होंगी, वो होंगी आपकी आपका, यहाँ पर icon change होगा font awesome का, ठीक है icon में आपका आ जाएगा briefcase, ठीक है, यह चीज़ होगी आपकी and और कुछ change हम इसमें नहीं करेंगे, तो यह आपका left वाले part में भी क्या change हो करना है हमें left वाले part में आपका सबसे पहले तो आपका यहाँ पर change होगा, यह ठीक है यहाँ पर हमने man change कर दिया, okay and इसके बाद में यहाँ पर आपका icon भी change हो जाएगा, okay icon के लिए हमने यहाँ पर icon डाल दिया एंद इसके बाद क्या यही आईकन आपका नीचे भी change होगा ठीक हे है जो हम यहाँ पर दिखा रहे है यह हो गया एंद इसके बाद में यह चीज हमने यहाँ बना लिए ठीक है यह हो गया left के लिए ठेक है है अभी हमने यहाँ पर आपका क्या कर रहा था right, left, arrow and then उसके बाद right left ठीक है यह चीज हमने कर ली and इसके बाद क्या इस करेंगे copy ओके यहाँ paste कर लेंगे ठीक है and paste करने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे यहाँ पर change होगा आपका June and then उसके बाद में icon icon में running ठीक है भागता होगा ठीक है यह चीज के लिए यह राइट के लिए होगी बागी तो content same ही है and बागी चीज होगा हम change भी नहीं कर रहे and यहाँ से करेंगे इसको copy ठीक है paste ठीक है यह किस के ली यह left वाले section के लिए ठीक है and left वाले section में अब क्या change होगा अब यहाँ पर again यहाँ पर change कर लेते हैं अब होगा आपका यहाँ से March कर लेते हैं ठीक है and उसके बाद में icon change कर लेते है icon यहाँ पर क्या आजाएगा आपका home ओके and यही icon है यहाँ पर आपका आजाएगा home तो ये दो आईखन हो गए हमारे यहाँ पे, दोनों आइखन को हमने कर लिया, change घ Arias and इसके बाद, ये चीज्ज हमने बना लिया, अब इसके बाद क्या करना है, इसके बाद अब हम करेंगे, अब सबसे पहले तो हमें इससे बाहर निकल जाना है जो हमारी row है ठीक है अब हम इससे बाहर निकलेंगे इस वाले div से जो कि हमारा ये div है ठीक है इसके बाहर आते ही अब क्या करेंगे हम यहाँ पे एक और div लेंगे ठीक है इसके बाद क्या इसके बाद इसी में एक और डिव होगा हमारा ठीक है ये डिव होगा हमारा टाइम लाइन लॉंच ठीक है ये चीज़ हो गई एंड इसके बाद में जो डिव होगा हमारा उसके अंदर क्लास आएगी हमारी क्या timeline box guys ओके यह हमने ले लिया and इसके बाद decorative ठीक है इतने device ले लेने पड़े हैं guys क्योंकि यह properly responsive बनाना है हमें अगर desktop बर्दन बनाना होता हमें इतनी चीज़ों की जुरूत नहीं पड़ती होगे h3 है यह and इसके बाद में हम करेंगे यहां से इसको copy and यहां कर देंगे paste ठीक है and यहां चीज़े हमें p paragraph तो हम पर यहां पर paragraph कर देंगी है करेंगे copy and paste ठीक है and यह सारी चीज़े आपको देख रही होगे कि बना ली हमने ठीक है एक आपका डेव यह रहाँ ठीक है मैं सबको separate कर देता हूँ जिससे की confusing ना हो ठीक है सबसे पहले यह bottom का है आपका देख लीजे and then उसके बाद launch का text and इसके बाद इसके अंदर है सारे के सारे हमारे वो जो हमने बना हैं यह left का and then इसके बाद यह हमारा center में आपका 2020 दिखे है वो and then बाद की सारे copy paste है इसके बाद हम इसे करते हैं save and चलते हैं अपने browser पे and browser पे आने के बाद आप देखेंगे तो कुछ इस तरीके कर दिख रहा है भी तो अब इसी चीज को हमें करना है design तो हम क्या करेंगे अपनी चलेंगे CSS फाइल पे and CSS फाइल पे कुछ चीज है पहले से चल रही है आप देखेंगे body body पे and color आ रहा है आपका text का background हम दे रहे है and font family हम दे रहे हैं यहाँ ठीक है इसके बाद क्या करना है इसके बाद हम करेंगे title को जो की title सबसे उपर था उसको तो उसमें होगा position relative and इसके बाद क्या होगा margin top से 30 pixel का and इसके बाद में width जो होगी width होगी 100% की and text align होगा आपका center ठीक है यह class कहा है यह मैं पहले बताता हूँ आपको यह class है आपकी सबसे उपर यहाँ पे ठीक है इसके बाद क्या करना है इसके बाद अब जो next है वो है आपका timeline class ठीक है timeline ठीक है इसको क्या करना है इसको position relative पहले and then width होगी आपकी कितनी width 100% padding कितनी होगी guys padding top and bottom से 30 pixel की और left and right से आपकी 0 होगी and यह class कहाँ पे class है आपकी html पे सबसे पहले यह रहा ठीक है parent class इसके बाद चलेंगे browser पे and browser पे आने के बाद आप देखेंगे तो यह आप महारा थोड़ा distance आ गया इसके बीच में ठीक है इसके बाद क्या इसके बाद जो next है dot timeline dot timeline container container ठीक है container लेंगे हम ठीक है सबसे पहले हमने इस timeline से इस timeline container को get कर रहा है उसके बाद आप देखेंगे browser पे आने के बाद तो अब यहाँ पे कुछ चीज चेंग नहीं क्योंकि वहाँ पे बस relation and हमने आपका विर्थ बताईए that's it इसके बाद क्या करना है इसके बाद dot timeline ठीक है and dot timeline and grouping कर रहे हैं basically guys इसमें dot timeline dot timeline start timeline dot timeline year तीनों को एकी बाद में हमने ले लिया इसके बाद में हम कर रहे हैं position, relative and जो width होगी है आपकी कितनी width 100% की होगी okay percentage नहीं बनाए guys percentage की होगी ठीक है and जो text होगा न text line center होगा guys ठीक है and z index इसका one होगा okay यह हमने यहाँ पर बना दिया यह कहाँ पर एक लास इस तीनों मैं इक बार आपको दिखाता हूँ and यह रही आपकी ठीक है and को हमने यहाँ पर बना दिया and इसके बाद का है and इसके बाद है हमारी start class ठीक है तो start class है आपकी start यह रही ठीक है start class यह रही and then year class कौन सी है year यह रही ठीक है हमने यहाँ पर देख ली कि आपकी यहाँ पर start यह रही year यह रही यहां पर आपको चीज़ें देख रहे होंगे 2020 now and then यहां पर launch यह तीनों चीज़ें आपको देख रहे होंगी अब accurate आ गई है इसके बाद क्या करना है guys इसके बाद आएंगे अपनी CSS पर रहेंगे यहां पर save okay and then इसके बाद यहां पर आएंगे आपका time line where not time line ठेक है and and यंदर पी ओगे फिर्स्ट होगे फिर दॉट टाइम लाइं इस्टार्ट पी ओगे and then timeline year में पी तो तीनों ही तीनों में जो पी है ना हम उसको कर रहें स्टाइल तो inline क्या करेंगे inline block पहले okay and then इसके बाद जो width होगी वो होगी आपके 80 पिक्सल की ठेक है height कितनी होगी guys height होगी आपके 80 पिक्सल की first and then इसके बाद होगा आपका margin zero padding होगा आपका 30 पिक्सल का and then zero left and right से text line क्या होगा center होगा okay and background में आपका gradient यूज करेंगे तो gradient में दो गलर होंगे पहला होगा 4f84c4 ओके यह first color है and second color जो होगा वो hash 00539C ठीक है यह हमारा second color है and इसके बाद क्या करेंगे border border में radius ठीक है 100 pixel का okay and then इसके बाद में क्या होगा box shadow देंगे guys कितनी 005 pixel RGBA ठीक है 0.4 ठीक है box shadow होगा and then इसके बाद में आप देखेंगे यहां पे color हो जो होगा text का वो होगा आपका white ठीक है तो यह सारे के सारे p है न जो उसके अंदर उसके लिए करा है paragraph के लिए and then इसके बाद चलेंगे अपनी browser पे and browser आने के बाद आप देखेंगे तो यह देखेंगे now 2020 and launch यह तीनों ही तीनों हमारे बन गए एक इस बार में आपकी तीनों पर प्रॉपर्टी हमने बना दिये इसके बाद क्या करेंगे चलेंगे अपने हाँ पे CSS पे again and CSS पे आने के बाद आप करेंगे next.timline year okay year में क्या होगा आपको year में हम मार्जन देंगे टॉप और बॉटम से 30 पिक्सल गाए और वैसे जीरो ओगे year में बता चुका हो इंचनल में कहां पे इसके बाद चलेंगे browser पे और browser पे आने के बाद आप देखेंगे तो यहां पे अभी आपका आ रहा है इसके बाद क्या करना है इसके बाद next जो होगा आपका timeline timeline में आपका क्या करना है हमें आपका continue लेंगे जो अभी हमने class बनाए थी तो वो continue लेंगे तो उस पर करेंगे आपका position relative and then इसके बाद क्या होगा इसके बाद होगा आपका width 100% ओके, with 100%, and then padding कितनी होगी आपकी, padding होगी आपके 60 pixel की, and left and right से आपका 0 होगा, ओके, 0 होगा यहाँ पे, ठीक है, तो यह class कहाँ पे, यह मैं सबसे बहले आपको दिखाता हूँ, यह class है, आपकी यह रही, ठीक है, यह सारे के सारे divs पे हमारी common class है, and then उसके बाद देखेंगे, browser पे आने के बाद तो आपको यह दिखे, okay, space दिख गया, okay, क्यों, क्योंकि हमने padding दीती, okay, इसके बाद क्या करना है, अभी तो हमने space देती है, इसी में हम क्या करेंगे, इसी class पे, हम करेंगे copy, okay, करेंगे paste, ठीक है, and paste करने के बाद सबसे पहले ह हम यहाँ पर करेंगे क्या, हम after बना रहे हैं, okay, after पर क्या कर रहे हैं, हम position, absolute, okay, and इसके बाद में content होगा, आपका blank, okay, width कितनी होगा, one pixel की, okay, height कितनी होगी guys, height होगी 100% की, ठीक है, and इसके बाद में, एक मिनट अप कर देते हैं, इसको थोड़ा सा, top होगा आपका 0, okay, left कित में होगा, one pixel का, ठीक है, and जो background color है, न, background color में हम क्या करेंगे, hash, 4F8, 4C4, ओगे, यह हमने color दे दिया है, आपे, ठीक है, f double bar आगे आपका, ठीक है, यह color होगी आपका, and इसके बाद चलेंगे browser पे, and browser पे आने के बाद आप देखेंगे, तो एक underline हमारी bottom तर जाएगी, ओ इसके बाद क्या करना है, इसके बाद, अब जो next करेंगे हम, इसके बाद होगा timeline, ठीक है, timeline के बाद, timeline के बाद, timeline के बाद रो लेंगे, यह है bootchap की class, okay, bootchap की class पे एक class दी थी, हमने timeline, ठीक है, वो थी हमारी left और right, ठीक है, यह दो classes दी थी हमने यहापे, different करने के लिए, तो हम यहापे right को भी ले लेंगे, okay, and right के अंदर जो होगा न, timeline, date भी होगी, okay, ठीक है, इसके बाद क्या कर रहे है, हम इसको text line, right कर रहे है, that's it, ठीक है, यह दोनों ही classes कहा है, यह मैं सब से पहले आपको दिखा देता हूँ, यह class है आपकी यह रही, right की, ठीक है, right तो ल पर आने के बाद आप देखेंगे, तो अभी हमारा यहाँ पर date and content आपको almost थोड़ा बहुत दिख रहा होगा कि आचुका है, अपनी सही position पर, but अभी accurate नहीं है, okay, इसके बाद क्या करेंगे, चलेंगे अपनी CSS पर, and CSS पर आने के बाद जो next होगा, तो copy-paste, okay, मैं इसको copy कर करता हूँ, मैं यहाँ paste कर देता हूँ, and सबसे पहले मैं यहाँ करता हूँ, आपका right, okay, and नीचे होगा आपका left, ठेक है, उपर वाले में, हमने क्या कर रहा था, right वाले section को कर रहा था, इस वाले में हम क्या कर रहे हैं, आपका left वाले को, तो यहाँ पर text लें, left, इसके बा ने दिख रहे हैं, बट अभी इनको designing करना बागी है, and सबसे नीचे वाले को भी अभी हम predict करेंगे, okay, तो इसके बाद क्या करना है, इसके बाद next होगा आपका timeline, timeline लिया हमने, ठेक है, इसके बाद timeline लेंगे, again, and timeline में क्या होगा, date होगा, okay, and date में सबसे पहले क्या, date में ज pop से 00, बागी सब 0, ठेक है, तो ये timeline date कहां पे, timeline date ये रही, okay, ये common है, सारे divs पे आपको पता है, हमने बस copy paste करा है, and classes को change करा है, okay, and इसके बाद चलेंगे browser पे, and browser पे आने के बाद आप देखेंगे, तो date की position बतलगी सब की, ठेक है, font weight के साथ, and size के साथ, okay, तो ये चीज है, अब हमारा, वो होगा हमारा timeline, ठेक है, timeline dot, timeline date पे, after, ठेक है, बाद में जो होगा हमारा, create करना है, जो हमें, वो होगा content सबसे पहले blank, okay, and display जो होगा, वो होगा आपका block, okay, and इसके बाद में, position absolute, ठेक है, and इसके बाद हमारा width, कितना, 14 पिक्सल का, ठेक है, height कितनी guys, 14 पिक्सल की, ठेक है, same रखेंगे, and जो top से होगा न, top से 45 पिक्सल का होगा, okay, and background में क्या करेंगे हम, background में gradient लेंगे, okay, and gradient में same, जो color हम दे दे, comma, ठेक है, and 00, यह color हमने यहाँ पे दे दिया, ठेक है, and इसके बाद में क्या करना है, यह थोड़ा सा अप कर देते, and इसके बाद क्या करना है, इसको box shadow, 00, 5 पिक्सल का, ठेक है, rgba, ठेक है, black, comma, black, ठेक है, थोड़ा सा black देंगे हम यहाँ पे, and इसके बाद क्या करना है, इसके बाद होगा border, radius देंगे, कितना guys, 15 पिक्सल का, that's it, and jet index यहाँ पे क्या रखेंगे, one रखेंगे, ठेक है, यह इसके लिए, यह date वाले के लिए, ठेक है, और date कहा है guys, date यह रही, ठेक है, इसके बाद चलेंगे अपने यहाँ browser पे, and browser आने के बाद आप आप देखेंगे, तो यहाँ पर अभी आपको यहाँ पे, कुछ इस तरीके से यहाँ पर आफ्टर नहीं दिख रहा, after create नहीं अब हमें क्या करना है, तो अब हमें देखेंगे कि एक चीज कैसे सही manage होगी, तो अब हम क्या करेंगे next, next में होगा हमारा timeline, okay, dot row में timeline left, ठेक है, and उसके अंदर जो timeline है न, okay, timeline, date, after, ठेक है, यहाँ पर क्या करना है, left से 7 पिक्सल का, ठेक है, यह चीज हमने किसके लिए करी, timeline, यहाँ पर तो आपने date के लिए कर दी, but left वाले के लिए हमने अलग से लिए, कि left की class को get करा है, and then उसको हमने left position लिए, okay, इसके बाद आप देखेंगे browser पर आने के बाद, तो यहाँ पर यह dots बिल्कुल accurate आगे है, okay, यह देखेंगे, आप dot, यह accurate है, यह accurate है, यह accurate है, but अभी right वाले accurate नहीं है, तो वो कैसे होंगे, तो उसके लिए अब यहाँ पर क्या करेंगे, अपने यहाँ पर आएंगे, copy करेंगे इसको, okay, and इसके बाद कर देंगे, इसको paste, ठीक है, and यहाँ पर क्या कर देंगे, change, यहाँ कर देंगे right, ठीक है, and यह चीज़ क्या हो जाएगी, यह अभी हमने left से करी थी, यह चीज़ हो जाएगी आपकी right से, ठीक है, यह right से हो गई, इसके बाद देखेंगे, ब्राउजर पर चलके, तो हमारे सारे के सारे dots बन गए है, नाओं का तो बनाई दिया था, हमने सबसे पहले, तीनों को common करके dots भी बन गए हमारे देखें, ठीक है, तो हमारे यह timeline की underlying and circle यह चीज़ बन गई, इसके बाद क्या करना है, सबसे पहले अब, इसके बाद हम करेंगे dot timeline, ठीक है, dot timeline, ठीक है, box, यह कहाँ पर class है, मैं अभी आपको दिखाता हूँ, dot timeline, ठीक है, यहाँ पर आपका क्या आएगा guys, यहाँ पर आपका आएगा launch का, ठ यहाँ पर position relative करेंगे, पहले तो, ठीक है, and इसके बाद में क्या, इसके बाद में display, inline block, okay, and margin जो होगा आपका, वो चारो ही तरफ से 15 pixel का होगा, okay, and जो padding होगी ना guys, वो 20 pixel के चारो तरफ से होगी, okay, and जो border होगा ना guys, border होगा 1 pixel का solid, ठीक है, and then उसके बाद में DD, ठीक है, यह होगा, and इसके बाद में जो border radius होगा, वो 6 pixel का होगा, okay, यह चीज़ दे दी, and इसके बाद में background color देना है हमें, तो background color कितना होगा, white होगा, ठीक है, यह चीज़ हमने बना ली guys, okay, तो यह चीज़ बनाने के बाद इसे करेंगे save, and यह classes मैंने आपको बता दी कि यह आपक होगा, and padding दीख रहा है, सब में दीख रहा है, but last वाले में आपके दो-दो आ रहें, तो यह कैसे हटेगा, तो आएंगे अपनी CSS पे, and CSS पे आने के बाद आप क्या करेंगे, timeline, okay, and launch में आएंगे, ठीक है, सबसे पहल तो यहाँ पे होगा, आपको width 100%, okay, and इसके बाद में margin, top and bottom से 15 pixel होगा, and left and right से 0, padding कितनी होगी, यह भी 0 होगा, यहाँ पे आपका, ठीक है, and इसके बाद में water जो उपर दे रखा है, आपने, जो double आ रहा है, वो यहाँ पे कर देंगे, none, okay, and इसके बाद में text line क्या होगा, center होगा, ठीक है, and background क्या करना है हमें यहाँ पे, background यहाँ पे होगा, आपका transparent, ठीक है, यहाँ पे, किसके लिए कर रहा, last वाले के लिए, जो कि आपका double-double underline आ रहे थी, इसके बाद चलेंगे अपने browser पे, and browser पे आने के बाद आप देखेंगे, तो यह देखिए, ठीक है, एक तो यह center में आ गया, and यहाँ पे जो box बन रहा था, व launch नहीं होगा, अप क्या होगा, हमारा box होगा, ठीक है, तो box के ऊपर आपका after लेंगे, ठीक है, and इसे grouping करेंगे किसके साथ, इसे करेंगे timeline, ठीक है, dot timeline, ठीक है, box में ही, before लेंगे, ठीक है, and इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे content होगा, blank, पहले, and display, block होगा, and इसके ब absolute, ठीक है, width कितनी होगी, guys, आपकी, width होगी, 0, height कितनी होगी, guys, यहाँ पे, 0 कर देंगे, इसको, border style क्या करना, इसको, guys, border style होगा, आपका यहाँ पे, solid, ठीक है, solid हमने दे दिया, ठीक है, यह solid होगा, and इसके बाद चलेंगे browser पे, and browser पे आने के बाद आप देखेंगे, तो यहाँ पे आपको dots दिख रहा होगा, यह, छोटा सा dots, okay, तो आप इसके लिए पे हम करेंगे, क्या, इसके बाद जो आप next करेंगे, na, css, तो वो css होगी, आपकी यहाँ से, dot timeline, ठीक है, timeline के बाद row लेंगे, row के बाद left लेंगे, and dot timeline होगी, but update नहीं होगी, guys, ठीक है, अब timeline के साथ row में, okay, यह left के लिए कर रहे हैं अभी, okay, यह अब का after click, and अब क्या है, before click, ठीक है, यह चीज़ होगी, and इसके बाद में क्या करना है, left से 100% पहले, ठीक है, and इसी चीज़ को करेंगे copy, and यहाँ कर देंगे paste, okay, and यहाँ कर देंगे change class क्या, right, okay, इसलिए हमने independence class दी यह दोनों बना लिए, and इसके बाद चलेंगे अपनी browser पे, and browser पे आप देखेंगे तो यह dots दिख रहे होंगे आपको, okay, यह देखें, sub पे, ठीक है, but अभी क्या है कि अभी इसको design करना है, तो design करने के लिए क्लिए क्या करना है, अब चलेंगे हम यहाँ पे, अपने last box पे, ठीक है, यहाँ करते हैं, इसको copy paste, ठीक है, और यहाँ पे जो सबसे पहले ही क्या आएगा, यहाँ पे यह चेंज हो जाएगा, guys, यहाँ से road जाएगी, क्योंकि हम यह last वाले dip के लिए बना रहे है, और last वाले dip पे क्या था, guys, last वाले dip पे launch था, ठीक है, दोनों पे ठीक है, तो यह किसके लिए, यह last वाले box के लिए कर रहा हमने before, after, इसके बाद चलेंगे अपने browser पे, and browser पे आने के बाद आप देखेंगे, तो यह देखिए, दोनों dot आपके बिल्कुल accurate सामने आ गए है, इसके बाद क्या करना है, इसके बाद next CSS पे आएंगे, and CSS पे आने and इसके बाद में border, color जो होगा न, सबसे पहले तो वो transparent होगा, okay, first, again transparent होगा, again transparent होगा, and then उसके बाद में dd color होगा, ठीक है, and इसके बाद में, यहां से width होगी आपकी, कितनी 11 pixel की, ठीक है, यह किस के लिए, यह before के लिए कर रहा हमने, ठीक है, याद रखेगा, यह before के ब्राॉजर पे, and ब्राॉजर पे आने के बाद आप देखेंगे, तो before देखेंगे, आपको यहाँ पर arrow दिख रहा होगा, यह, okay, indicate करता हो, but, अभी यह क्या है, कि बाकियों के लिए बी अलग करना है हमें, तो उसके लिए क्या करेंगे, अब next, तो next में अब हम क्या करेंग आपर से कर लूँगा, इसको कॉपी, water color को, ठीक है, and यहाँ कर दूँगा, paste, and जो last में है, यहाँ से इसको हटा के, ठीक है, and यहाँ पे center में आपका color आ जाएगा, ओके, FF, ठीक है, यह after के लिए करा मैंने, यह right के लिए कर रहें, basically guys, ठीक है, याद रखेगा, इसके color change हो जाएगा, that's it, color क्या आएगा, DD, ठीक है, तो यह किसके लिए हो गया, यह आपका, जिसमें, आपकी row के साथ, timeline right की class है, ठीक है, तो आप चलेंगे, इसके बाद browser पे, and browser पे आने के बाद आप देखेंगे, तो यह देखेंगे, अब आपका यह arrow दिख रहा होगा, properly, आ dot timeline, ठीक है, launch, ठीक है, dot timeline, box, का क्या होगा, after होगा, इसका, ठीक है, इसके after पे क्या करने, top से minus 20 pixel करेंगे पहले तो, okay, and इसके बाद में border color लेंगे, तो border color मैं उपर से ही copy कर लेता हूँ, सबसे पहले तो, ठीक है, and यहाँ page कर देता हूँ, that's it, and यहाँ से सबसे पहले तो ठीक है, इसके बाद, अब क्या करना है, अब करेंगे हम यहाँ पे, center में, तीसरे number पे, ठीक है, DD, यह किसके लिए हुआ, यह launch वाले के लिए करा हमने, ठीक है, and इसके बाद चलेंगे अभी browser पे, and browser पे आने के बाद आप देखेंगे, तो अभी यहाँ पे आपको effect नहीं दिख रहा होगा, ओके, अभी accurate नहीं है, तो अब कैसे accurate होगा यह, अब इसमें हम क्या करेंगे, timeline लेंगे, timeline लेंगे, timeline launch, timeline, box, box ले लिया, and इसके बाद में, before ले रहे, ठीक है, and before के दो dots, already आगे उसके साथ, and इसके बाद क्या करना है, top से, minus 90 pixel, okay, and border color देना है, again, तो क्य क्या करेंगे, हम यहां से करेंगे, इसको copy, यहां करेंगे, paste, okay, and यहां से क्या करेंगे, इसको white color दे रहेंगे, ठीक है, gray color से हटा के, and इसके बाद में, जो border width होगी, न, इसकी, इतनी, 10 pixel की होगी, पहले तो, and इसके बाद में, jet index कितना होगा, इसका one होगा, यह किसके वाले के लिए, यह last वाले के लिए, जो launch वाले डिव है, इस पे चलेंगे अपने browser पे, and browser पे आने के बाद आप देखेंगे, तो अभी आपको यहां पे देख रहा होगा, छोटा सा देख रहा है, बहुत, okay, so guys, जो यह last वाला है, इसका arrow properly इसले नहीं देख रहा है, क्योंकि हमने एक चीज में सिंग करिए, वो है आपका, यहां पे create करेंगे, आपका क्या, after, ठीक है, यही before के copy को करके, हमने after में करा है, and इसका top जो होगा, वो 26 pixel का होगा, and इसका यहां प white color के साथ, आपका width कितने होगी, 10 pixel की होगी, इसके बाद करेंगे save, and इसके बाद again browser पे आएंगे, तो आप आप देखेंगे, तो यहां पे आपका यह arrow बिल्कुल accurate हो गया, okay, and इसके बाद आप देखेंगे, यहां पे आपका सारे की सारे सब पे white color आ चुका है, ठीक है, क् इसके बाद हम करेंगे, dot timeline, ठीक है, dot timeline, ठीक है, box होगा अपका, dot timeline, ठीक है, time line, ठीक है, यह icon कौन से हैं गाईज, यह font awesome के icon है, ठीक है, तो यहां क्या करेंगे, हम position, relative, ठीक है, and इसके बाद क्या करना है, इसके बाद होगा width, 40 pixel का, okay, height कितनी होगे, height होगे आपकी photo, ठीक है, and इसके बाद में जो float होगा ना, वो left होगा, ठीक है, तो यह icons की class कहाँ पे, सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, यह icons की class कहाँ है, यह icons की class यह रही, ठीक है, इसके बाद चलेंगे browser पे, and browser पे आने के बाद आपको दिख रहा होगा, icons एक जगा तो सही है, दूसरी जगा भी accurate नहीं है, तो उसका भी हम करेंगे, उससे बहले हम कर लेते हैं एक चीज़ और, यहाँ पे आएंगे, अपनी यहाँ पे file पे, and file पे आने के बाद यहाँ पे आपका timeline, timeline, icon, eye, यह चीज़ होगी, and इसके बाद क्या करना है, इसके बाद font size, font size लिया, 25 pixel का and इसके बाद में क्या करना है, color होगा आपका, color ले लेंगे हम कौन सा, जो हमारा common color चल रहा है, हो, तो हमने किसके लिया, यह font icon के लिया, इसके बाद आप यहाँ देखेंगे, तो icon पे आपको यहाँ पे यह चीज़ दिख रही होगी, एक side का icon आपके accurate दिख रहे होगी, ठ icon side के आपके यहाँ पे, left side के नहीं दिख रहे है accurate, क्योंकि यहाँ पे यह आपका icon है, उसको हमें यहाँ पे adjust करना हुगा, तो वो कैसे करेंगे, वो हम करेंगे आप अपने code में, तो आएंगे अपने यहाँ पे code पे, dot timeline करेंगे, timeline, box, होगे, सबसे पहले, and then इसके बाद म and इसके बाद में जो text class दी थी थी न, उसका काम है अब, इसके बाद में position relative पहले तो, ठीक है, and width निकालेंगे न, वो calculation से निकालेंगे, 100% में से, minus कितना करेंगे, 40 pixel, because हमने वो icon को दिया है, ठीक है, वो minus कर देंगे, जो होगा, वो उसको मिल जाएगा, and float left रहेगा आपका इसके लिए, ठीक है, तो ये class कहाँ पे, सबसे पहले मैं आपको दिखा जिता हूँ, ये class से आपकी ये रही, ठीक है, and इसके बाद ये चीज हमने करिए किसके लिए, क्योंकि हमने 40 pixel दीए, जो हम देंगे, वो हम यहाँ पे रखेंगे, इसके बाद चलेंगे, यहाँ ब्र timeline, next CSS is timeline, ठीक है, timeline ले लिए हमने, dot timeline, launch की लेंगे, dot timeline, and इसमें क्या करेंगे, इसका width सबसे पहल तो, width 100% करेंगे, ओगे, and इसके बाद में, दो चीज करेंगे सबसे पहल तो, यहाँ पे करेंगे आपका timeline, ठीक है, and timeline के साथ में, text होगा, और उसके अंदर का h3, जो p और h3 है न, उसको design करेंगे, अब हम, वो होगा, आपका 16 pixel का, first, okay, and then उसके बाद में font weight होगा, font weight कितना होगा, 600 का होगा, ठीक है, and इसके बाद में क्या होगा, margin, bottom, कितना होगा, guys, बोद होगा, आपका 3 pixel का, ठीक है, and यहाँ से यह हटे का, ठीक है, यहाँ से hyphen आएगा, तो यह होगा, किस के लिए, यह P के लिए, इसके बाद इसी चीज को करेंगे, copy, and यहाँ करेंगे, paste, यह होगा, पी के लिए, वो h3 के लिए था, heading के लिए, and then यह होगा, 14 pixel का होगा, and then font weight, font weight कितना होगा, 400 का होगा, and then उसके बाद में margin, bottom कितना होगा, 0, ठीक है, जो कि हम मैं पीपे नहीं देना, ठेक है, यह दोनों चीज कहाँ पे, सबसे पहले मैं आपको दिखायाता हूँ, यह दोनों चीज, इस चीज के लिए, जो कि हमारी common dip के अंदर पड़ी है, common class है, common content है, इसके बाद चलेंगे, browser पे, and browser पे आने के बाद आने के बाद, आपको कुछ इ अच्छे लग रहे हैं यहां पे देखने में, and यहां पे आपको दिख रहा होगा, दोनों तरफ के content बन चुके, and यहां पे bottom का भी आपका बना हुआ है, but इसके बाद में इसे responsive कैसे करना है, वो बहुत important है, तो वो यहां पे आएंगे, आप यहां पे, ठीक है, responsive के part को करने के लिए, and यहां पे लेंगे media, ठीक है, media में क्या होगा सबसे पहले, max, width, ठीक है, कितना, 768 pixel का, and इसके बाद में timeline, timeline, container नहीं होगा guys, continue चीए हमें यहां पे, और continue के after को करेंगे सबसे पहले तो हम, ठीक है, और after में से सबसे पहले 40 pixel का करेंगे इसको, ठीक है, जो left से रह लेंगे, grouping, किन चीजों को, वो सबसे पहले आप देखे, सबसे पहले, dot timeline, continue नहीं होगा यहां पे, यहां होगा, and, ठीक है, and comma लगाएंगे, dot timeline, ठीक है, start, comma, ठीक है, dot timeline, ठीक है, year को भी लेंगे, comma, ठीक है, इसके बाद क्या होगा, dot timeline, ठीक है, dot timeline के बाद, अब यहां पे क्या आएगा, यहां पर आएगा, आपका left, बट, यह left वाला कम, हम access कर सकते हैं, जब हमार पास में, row के साथ यह चीज़ करेंगे, ठीक है, जो हम उपर अभी करते वे, आ रहे हैं, comma, ठीक है, dot timeline, ठीक है, again, यहां पे right, ठीक है, हम उसके साथ क्या कर लेते, वहां पे row है, ठीक है, इसके साथ इसको access कर रहेते, group करके, ओके, and इसके अंदर की जो class है, timeline, date, इसको लेंगे, ठीक है, dot timeline, ठीक है, and dot timeline के बाद आपके आएगा, dot timeline के बाद आपका row, row में आपका right आगया, ठीक है, यह चीज़ कर ली, इसके बाद क्या dot timeline, ठीक है, time line में left, पहले तो, and dot timeline के बाद date, ठीक है, यह यहाँ पर भी ले लिए हमने, and इसके बाद में dot होगा again, ठीक है, and dot के बाद dot timeline, hyphen, launch, यह वाली class होगी, and इसके बाद में इस चीज़ को करना क्या है, सारा content हमें क्या करना है, left में भेज़ देना है, ठीक है, यह चीज़ किसके लिए, यह सारे के सा अबर कर लेंगे, then उसके बाद ही responsive देखेंगे, because बार बार नहीं देख सकते हैं उसको, तो dot row की class को लेंगे, left, ठीक है, dot timeline, date के after के साथ, before भी था ना guys, जो अभी हम उपर करके आ रहे हैं, ठीक है, row की left के, right को लेंगे अब, ठीक है, timeline, date, after, दोनों के after को उठा लिए हमने after को लेने के बाद क्या करेंगे, 47 pixel का करेंगे यहाँ पर, first, and इसके बाद में क्या, इसके बाद में अब होगा, dot, okay, dot, timeline, dot timeline, dot timeline, hyphen, box, ठीक है, group कर रहे हम, dot timeline, ठीक है, row, box नहीं आएगा, right आएगा यहाँ पर, उसके अंदर dot timeline के साथ क्या आएगा, आपका date, ठीक है, hyphen, date रख रहे हैं, and इसके बाद में, जो आपका आएगा, dot timeline, okay, dot row, dot timeline, ठीक है, अब यह जो date है, वो left वाले की यह लेंगे, क्योंकि हमने उपर right वाले की ले ली थी, and इसको क क्या करना है, margin, left से कितना होगा, 55 pixel का होगा, ठीक है, तो यह चीज किसके लिए, यह date के लिए, ठीक है, दोनों के, right and left, दोनों को हम grouping के साथ कर रहे हैं, ज्यान रखेएगा, okay, timeline, timeline, ठीक है, launch वाले ले रहे हैं, उसके अंदर के box को ले रहे, क्योंकि हमें वाँ फोन पर द dot timeline में, अब यहां पर launch नहीं आएगा, क्योंकि यहां पर आएगा, प्रो के साथ में आपका, left का part, और इसके इंदर आएगा, timeline की date नहीं, guys, timeline, hyphen, box का, after, चीक है, जिस पर हम यहां पर आपका dots, वो arrow बना रहे थे न, वो, वो होगा, आपका सबसे पहले, 20 minus pixel का, left से minus 20 pixel का, यहां से water color होगा, आपका, सबसे पहले तो आप transparent लेंगे, and then white देंगे यहां पर, again transparent and transparent ही होगा, चीक है, यह चीज हमने बता दी यहां पर, यह चीज किस के लिए बताए, यह चीज हमने after के लिए बताए, इसके बाद क्या करेंगे, इसको copy, paste, and यहां पर इसको का कर देंग ठीक है, and left से कितना होगा अब यह, यह होगा आपका 22 pixel का, ध्यान दखेगा, and color बदल जाएगा, बस आपका, यहां पर क्या होगा, यह डेडी हो जाएगा, यह किस चीज के लिए कर रहे है, जो arrow बनाया है ना हमने, indicate करने के लिए, यह उसके लिए कर रहे है, इसके बाद क् timeline, again, अब यहां पर क्या करना है, आपका row बाला नहीं आएगा, timeline आपका कौन सा आएगा, guys, यह आएगा आपका launch बाला, ठीक है, launch के अंदर के box को, before, after, जो भी हमारे हैं, दोनों वो, इसको बनाएंगे हम, timeline, launch के, before, ठीक है, यह चीज ले लिए, यह कितनी होगी हमारी left से, कितनी, 30 pixel की होगा, ठीक है, 30 pixel होगा, एंड इसके बाद, जो margin left होगा न, वो zero हो जाएगा, यहां पर, that's it, ठीक है, तो यह सारी चीज़ें हमने किस के लिए करी, यह responsive के लिए, पार्ट के लिए करी, एक बाद देख लिए आप पूरा, ठीक है, यह सारा कुछ हमने responsive के के देखेंगे कि tap version आपका चल रहा है, यह चल रहा है, यह देखेंगे आपका properly working है, ठीक है, design, and then इसके बाद देखेंगे mobile version के लिए, यह देखें, mobile version पर आपका क्या हो रहा है, आपका सब कुछ आपका left में चला गया, and content सारा right में आ गया, यह देखें, okay, so यह timeline आपका properly responsive work कर रहा है, यह देखें, ठीक है, and last वाले का जो हमने arrow का indication बदला था, देखेंगे, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, यह, and यहाँ पर आपको सारे के सारे दिख रहे होंगे कि properly responsive है, ठीक है, कोई भी आपका इदर अधर नहीं जा रहा, and यहाँ पर आपको desktop version तो हमारा बन चुका, thanks for watching for this video, जिस किस नहीं तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं गया, please चैनल को सब्सक्राइब करें, bell icon को hit करें, जिससे की वीडियो की latest notification आपको सबसे बहले मिल सके, and good for education को Instagram, Facebook, and Twitter पर follow करें, मिलते हैं, next video में, next topic साथ, जब तक प्रे, till then, जैहिंद गाइज! झाल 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 झाल